हेलो दोस्तों, welcome back to the channel Commerce Heroes Classes. और हम कंटिन्यू कर रहे हैं अपने टॉपिक के साथ, that is accounting for partnership firm. Already 4 lectures मैं अपने यूट्यूब चैनल पे अपलोड कर चुका हूं बेटा। This is lecture number 5। आप लोग शुरू से सारे लेक्चर्स को देखते रहना एंड फिर इस वाले लेक्चर के साथ आप लोग क्या करोगे, कंटिन्यू करोगे। पीछे के 4 लेक्चर्स देखने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में क्या दिख जाएगा आपको, एक लिंक दिखेगा बच्चों। उस लिंक को क्लिक करोगे तो प्लेलिस्ट ओपन हो जाएगी accountancy 2000 class 12 की 2023 के स्टूडेंट्स के लिए, ठीक है। तो आप पहले नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स से पीछे के 4 लेक्चर्स को देख लेना, फिर इस लेक्चर को कंटिन्यू करना, या फिर ऊपर आई बटन देखो, ऊपर आई बटन आ रहा होगा, है ना, उस आई बटन पे क्लिक करके भी आप पीछे के 4 लेक्चर्स को देख सकते हो, फिर फिफ्थ लेक्चर को कंटिन्यू करना। बेटा आज हम सीखेंगे एक नया टॉपिक, ठीक है। एक नया टॉपिक मैं आज आप लोगों को सिखाऊंगा। सर ये क्या है टॉपिक? देखो लेक्चर 2 में मैंने एक टॉपिक सिखाया था आपको, इंटरेस्ट ऑन Loan. अब सर वो वाला इंटरेस्ट ऑन Loan मैंने सिखाया था, उसमें क्या होता था, देखो ध्यान से फटाफट से एक बार रिवाइज करवा देता हूँ। उसमें ये था कि जब एक पार्टनर partnership firm को बच्चों क्या देता है, Loan देता है। एक पार्टनर ने Loan दिया था किसको, partnership firm को, है ना। और फिर partnership firm उसको क्या पे करती है, इंटरेस्ट ऑन Loan पे करती है। तो इसकी हमने सारी जनरल एंट्री सीखी थी। अब बेटा इस केस को ना रिवर्स कर दो। अब इस केस को क्या कर दो, रिवर्स कर दो। अब इसका केस अपोजिट हो गया। अब अपोजिट केस क्या है सर, यहाँ पर देखो जल्दी से। अब क्या हो रहा है, partnership firm ने Loan दिया है पार्टनर को। बेटा Loan किसने दिया है, partnership firm ने Loan दिया है पार्टनर को। तो this is step number 1। और बेटा बदले में पार्टनर जो है वो partnership firm को क्या पे करेगा, इंटरेस्ट ऑन Loan पे करेगा, ठीक है। इतनी सी बात समझे। तो केस क्या हो गया, रिवर्स हो गया। ओके, अब इसके अंदर क्या होगा, देखो ये partnership firm के लिए बच्चों क्या हो जाएगी, इनकम हो जाएगी, क्योंकि partnership firm के लिए जेब में तो क्या आ रही है, पैसे आ रहे हैं। किसकी जेब से पैसे आ रहे हैं, पार्टनर की जेब से पैसे आ रहे हैं। अब देखो जब हमने पहला वाला केस जब पढ़ा था, जब Loan दिया था पार्टनर ने partnership firm को और partnership firm उसको क्या पे कर रही थी, इंटरेस्ट। तो हमने उस इंटरेस्ट को क्या बोला था, सर ये चार्ज अगेंस्ट प्रॉफिट है, partnership firm को पे करना पड़ता था चा, चाहे partnership firm लॉस में क्यों ना चली जाए, है ना, ये हमने सीखा था। और बेटा अगर एग्रीमेंट नहीं होता था फिर भी partnership firm को कितना इंटरेस्ट पे करना पड़ता था, 6% पर एनम का partnership firm rate of interest pay करती थी इंटरेस्ट ऑन Loan के ऊपर, है ना, ये सब हमने सीखा था। अब सर यहाँ पे क्या कैच है, देखो यहाँ पे थोड़ा सा डिफरेंस है। अब यहाँ पे पार्टनर को इंटरेस्ट ऑन Loan पे करना है किसको, partnership firm को। बेटा अगर partnership deed नहीं है, अगर partnership deed नहीं है या फिर कोई भी ऐसा एग्रीमेंट नहीं बना हुआ कि जब Loan लेता है पार्टनर तो पार्टनर को कितना रेट ऑफ इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा इंटरेस्ट ऑन Loan के ऊपर, तो बेटा ध्यान से सुन लेना इस वाली बात को, पार्टनर की जो है ना कोई लाइबिलिटी नहीं होगी इंटरेस्ट पे करने की। मतलब पार्टनर जो है ना इंटरेस्ट पे नहीं करेगा किसको, partnership firm को, अगर कोई partnership deed नहीं है इनके बीच में या फिर कोई एग्रीमेंट नहीं है। बेटा ध्यान से सुन लो, जब पार्टनर ने Loan दिया था किसको, ध्यान से मैं दूसरे वाले टैब पे आप लोगों को समझाता हूँ। देखो एक बात को ध्यान से समझ लेना, यहाँ पे आप लोग क्या कर देते हो बच्चों, गड़बड़ी कर देते हो। देखो जल्दी से एक बात को समझो और इस बात को अच्छे से अपने दिमाग में रजिस्टर कर लेना, ठीक है।
जब पार्टनर ने Loan दिया था बच्चों किसको, partnership firm को Loan दिया था, तो partnership firm क्या पे कर रही थी, इंटरेस्ट ऑन Loan पे कर रही थी। बेटा यहाँ पे partnership firm को इंटरेस्ट ऑन Loan पे करना ही पड़ेगा, चाहे partnership deed नहीं भी है। partnership deed नहीं थी फिर भी partnership firm कितना इंटरेस्ट पे कर रही थी, सिक्स परसेंट पर एनम पे कर रही थी। लेकिन सर अब जो केस आ चुका है उस केस में क्या लिखा हुआ है बेटा, partnership firm ने अब Loan दिया है किसको बच्चे, पार्टनर को Loan दिया है। ओके यस सर। अब बेटा जो पार्टनर है ना वो partnership firm को क्या पे कर रहा है, इंटरेस्ट ऑन Loan पे कर रहा है। सर अगर partnership deed नहीं हुई या फिर कोई एग्रीमेंट नहीं हुआ इस इंटरेस्ट ऑन Loan के रिगार्डिंग, तो क्या partner interest on Loan पे करेगा? बच्चे नहीं पे करेगा, नहीं पे करेगा। ऊपर पे करना पड़ रहा था partnership firm को, लेकिन बेटा partnership firm partner को फोर्स नहीं कर सकती कि तू मेरे को इंटरेस्ट ऑन Loan पे कर। तो ये छोटी सी बात थी, बहुत इंपॉर्टेंट बात थी, I hope आप लोगों को यहाँ पे समझ में आई। और मैं कंटिन्यू कर रहा हूँ आगे। अब सर इस वाली केस में जर्नल एंट्रीज कैसे कैसे पास होगी, अब ध्यान से देखना जर्नल एंट्रीज कैसे पास करनी है आप लोगों को। देखो ये जो इंटरेस्ट ऑन Loan है बेटा ये क्या है, इनकम है, रेवेन्यू है किसके लिए, partnership firm के लिए। और जब रेवेन्यू इंक्रीज होता है तो उसको क्या करते हैं हम लोग, क्रेडिट करते हैं जर्नल एंट्रीज के अंदर, है ना, partnership firm के लिए रेवेन्यू। तो बेटा ध्यान से देखना, अब इसके अंदर ना दो केसेस बनेंगे आपके। पहले इस वाली जर्नल एंट्री को मैं एक बार क्या कर देता हूँ, खुद से लिख के दिखा देता हूँ, फिर यहाँ से आप लोगों को पढ़ा दूंगा। देखो अब ये जो था पार्टनर, बेटा पार्टनर को पे करना था इंटरेस्ट ऑन Loan किसको, partnership firm को। बेटा अब इसके अंदर ना दो केसेस बनेंगे, ध्यान से देख लेना बच्चों, जिसको समझना है ध्यान से देख लेना। अब इसके अंदर केस होगा या तो पार्टनर, या तो पार्टनर कैश पे कर देगा, किसका कैश पे कर देगा, इंटरेस्ट ऑन Loan का, या फिर जो पार्टनर है ना वो इंटरेस्ट ऑन Loan नहीं पे करेगा। दो केसेस हो गया बेटा, या तो पार्टनर इंटरेस्ट ऑन Loan नहीं पे करेगा या फिर partner interest on Loan cash में पे कर देगा। बेटा अब ध्यान से देखो, अब अगर ये पार्टनर ने चालाकी करी, अगर इसने इंटरेस्ट ऑन Loan पे नहीं करा किसको बच्चे, partnership firm को, तो अब partnership firm क्या करे, अब घी अगर सीधी उंगली से नहीं निकलेगा तो उंगली को क्या करना पड़ेगा, टेढ़ा करना पड़ेगा। तो कंपनी क्या करेगी, partnership firm क्या करेगी, इसकी कैपिटल में से पैसे काट लेगी। सर क्या बोले, दोबारा से बोलना बेटा, जब पार्टनर ने partnership firm को स्टार्ट करा था तो इसने क्या लगाया था, इसने क्या लगाया था बोलो बिजनेस के अंदर, सर इसने बिजनेस के अंदर लगाई थी कैपिटल। तो partnership firm के पास पार्टनर का पैसा पड़ा हुआ था ना, उसमें से आप क्या कर लेगी, partnership firm पैसे काट लेगी। तो बेटा जर्नल एंट्री पास होगी, ध्यान से देख लेना, पार्टनर्स कैपिटल। देखो राइटिंग मेरी ज़्यादा सुंदर है, ध्यान से सुन लेना मैं क्या बोल रहा हूँ, फिर आपको समझ में आएगा। Partners capital account debit to, और बेटा ये क्या है partnership firm के लिए, इंटरेस्ट ऑन Loan इनकम है, टू टू इंटरेस्ट ऑन, ठीक है। इसको क्यों क्रेडिट करा सर आपने, सर रेवेन्यू बढ़ रहा है, कंपनी की इनकम है, तो क्या कर दोगे, क्रेडिट कर दोगे। और पार्टनर्स की कैपिटल को क्यों डेबिट करा, because हमने इसकी कैपिटल्स को कम कर दिया, because ये पार्टनर पैसे देने को तैयार नहीं था। अब सर ये जो इंटरेस्ट ऑन Loan हमारी इनकम है, तो बेटा Profit and Loss account के कौन से साइड पे जाएगी, सर क्रेडिट साइड पे जाएगी। यहाँ पे क्या लिखोगे, बाय इंटरेस्ट ऑन Loan. तो इसकी जर्नल एंट्री क्या पास होएगी बेटा, पी एन एल अकाउंट क्या हो रहा है, क्रेडिट हो रहा है, तो यहाँ पे क्या लिखोगे आप लोग, interest on loan account debit to Profit and loss account. तो बेटा आपने इनकम को बुक कर लिया कौन से अकाउंट के अंदर, Profit and Loss account के अंदर बुक कर लिया। तो बेटा ये दो एंट्रीज पास करोगे जब partners आपको क्या नहीं पे कर रहा, जब सर partners हमें जो है ना इंटरेस्ट ऑन Loan के पैसे नहीं देगा तो partnership firm ये दो एंट्रीज पास कर लेगी। This is entry number one, this is entry number two, and logic is clear. अब बात करते हैं अगर partner ने पैसा दे दिया तो सर हम क्या करेंगे। अब ध्यान से देखना, partner ने पैसे दिए तो हम क्या बोलेंगे, bank account debit to interest on loan, है ना। ये कंपनी के लिए क्या है, रेवेन्यू है, बढ़ेगा तो क्या कर दिया, क्रेडिट कर दिया। और सर बैंक बैलेंस अगर बढ़ेगा, बैंक में पैसे दिए या फिर कैश में पैसे दिए तो बैंक या फिर कैश अकाउंट डेबिट। बच्चे ये हमारी एसेट बढ़ रही है तो उसको क्या कर दिया हमने, डेबिट कर दिया। अब बेटा ध्यान से सुनो, ये जो इंटरेस्ट ऑन Loan है ये पार्टनर, ये partnership firm की क्या है, इनकम। और partnership firm की जो भी इनकम होगी और प्रॉफिट होगी वो अल्टीमेटली किसमें बढ़ जाती है सर, ये तो partners में ही बढ़ जाती है। तो अल्टीमेटली ये जो इंटरेस्ट ऑन Loan है ये partners को ही तो मिलेगा। और partners को जब भी आप प्रॉफिट डिस्ट्रीब्यूट करते हो तो प्रॉफिट्स बढ़ती है कि मतलब कैपिटल्स बढ़ती है कि कम हो जाती है। जब भी नेट प्रॉफिट आपका आता था पीएनएल अकाउंट के अंदर, आप कैपिटल्स में जाके क्या करते थे, प्लस करते थे, तो प्रॉफिट क्या होता था, कैपिटल्स क्या होती थी आप लोगों की, इंक्रीज हो जाती थी। तो बेटा अब ये जो इंटरेस्ट ऑन Loan है, interest on loan account debit, ये किसको बटेगा, partners की कैपिटल में मिलेगा। और partners की कैपिटल क्या हो जाएगी बच्चों, बढ़ जाएगी, है ना, कैपिटल्स इंक्रीज हो गई। बेटा जब भी प्रॉफिट होता था बिजनेस में तो उसको कैपिटल्स में आप लोग प्लस करते थे। ऐसे ही ये partnership firm की क्या है, इनकम है, ये भी partners को मिलेगा तो partners की कैपिटल बढ़ जाएगी, ठीक है। कैपिटल्स बढ़ती है तो क्या करते हैं, क्रेडिट करते हैं। अब ध्यान से देखो, अब बुक ने क्या कर रखा है, देखो ये इंटरेस्ट ऑन Loan और इंटरेस्ट ऑन Loan आपस में एक दूसरे के साथ क्या हो गया, कट गया, because debit से क्रेडिट कट जाता है। तो बेटा एक ही एंट्री पास हुई, कौन सी एंट्री पास होगी, bank account debit, bank account debit to partners capital account. बात मेरी समझ गए, ठीक है। तो bank account debit to partners capital account, जब partners कैश पे कर देगा तो आप ये वाली एंट्री पास कर दोगे, और बेटा जब partners कैश पे नहीं करता तो आप उसकी कैपिटल्स को क्या कर देते हो, कम कर देते हो, ठीक है। और फिर उसको इनकम को किस में दिखा दोगे, Profit and Loss account के अंदर दिखा दोगे। इतनी सी बात I hope आप लोगों को समझ में आ गई होगी। बेटा यही चीज़ देखो यहाँ पे भी लिखी हुई है, देखो फटाफट से। हाँ जी सर देख रहे हैं, बात आ गई ना समझ में। बात अगर समझ में आई तो वीडियो को क्या करना है, आप लोगों को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, दोस्तों के साथ शेयर भी करना है शैतानों, और कमेंट बॉक्स में बता दिया करो कि सर ये ऐसा हमें आप लोग का समझ में आ रहा है, मज़ा आ रहा है हमें। बेटा थोड़ी सी एक मोटिवेशन मिलती है कि यस आप लोगों को समझ में आ रहा है ऑनलाइन भी। <coughs> जर्नल एंट्रीज की बात करें, journal entries by the partnership firm, देखो partners capital account debit to interest on loan, ये वाली जर्नल एंट्री कब पास करेंगे, जब partner ने कैश पे नहीं करा। सर partner ने किस चीज़ का कैश नहीं पे करा, इंटरेस्ट ऑन Loan के पैसे नहीं पे करे, तो बेटा इसकी कैपिटल्स में से हमने चार्ज कर दिया, बोले तो इसकी कैपिटल्स हमने कम कर दी। <coughs> ठीक है। और फिर दूसरी एंट्री क्या पास होगी, interest on loan account debit to profit and loss account. ये जो इनकम है हमने ट्रांसफर कर दी किसमें, Profit and Loss account में। अगर बेटा मान लो वो पैसे दे देता, अगर वो क्या दे देता, पैसे दे देता, तो आप जनरल एंट्री क्या पास करते, कैश या फिर bank account debit to partners capital. तो ये चीज़ मैंने आप लोगों को समझा दी ध्यान से, तो ध्यान से देख लेना इस वाली एंट्रीज को। अब इस एंट्रीज के बेसिस के ऊपर बच्चों क्या कर लेते हैं, बहुत अच्छे से क्वेश्चंस कर लेते हैं। चलो सर आप क्वेश्चंस भी करवाओगे? हाँ जी बिल्कुल बेटा, बिना क्वेश्चन के तो आपको अकाउंट्स कैसे समझ में आएगी। तो चलो एक क्वेश्चन कर लेते हैं, बहुत मज़ेदार क्वेश्चन है ना। अब ध्यान से देखना एकदम, शैतानी नहीं करनी आप लोगों को, चीज़ों को समझना है। चलो देखो क्या लिखा हुआ है, तीन पार्टनर्स है, देव है, यशपाल है, प्रेम है, शेयरिंग प्रॉफिट्स इक्वली। तो बेटा एक पार्टनर है देव, एक पार्टनर है यशपाल और एक पार्टनर है प्रेम। प्रॉफिट्स एंड लॉसेस कैसे शेयर कर रहे हैं sir, one is to one is to one की फॉर्म में लोग प्रॉफिट एंड लॉसेस को शेयर कर रहे हैं। सर ये one is to one is to one का फॉर्म क्या हो गया सर? देखो टोटल अगर हमारे पास तीन टॉफीज है तो एक टॉफी किसकी है, देव की, एक टॉफी किसकी है, यशपाल की, और एक टॉफी किसकी है, प्रेम की सर। तो देव का शेयर हम लोग कैसे लिखते हैं सर, वन बाय थ्री, तीन टॉफीज में से एक टॉफी किसकी है, देव की। ऐसे ही यशपाल का कैसे लिखेंगे, वन बाय थ्री, ठीक है। चलो Prem had taken loan from the partner from the firm. तो प्रेम ने लोन लिया था, प्रेम चोपड़ा है, प्रेम ने लोन लिया था किससे, partnership firm से। किस दिन लिया था बच्चे, फर्स्ट जनवरी 2023, कितने का, फाइव लाख का। तो पार्टनर ने लोन लिया है किससे, partnership firm से। तो पार्टनर पे करेगा इंटरेस्ट ऑन लोन किसको, partnership firm को। What journal entries will be passed if, क्या जनरल एंट्रीज आप लोग पास करोगे जब rate of interest is not agreed. बेटा ना तो कोई partnership deed थी, ना तो इनके बीच में कोई एग्रीमेंट था। तो मैंने क्या बोला, partnership firm कभी भी पार्टनर्स को फोर्स नहीं कर सकती कि ला पार्टनर मेरे को इंटरेस्ट ऑन लोन पे कर, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगी बेटा, in the absence of agreement interest on loan will not be charge on loan to partners. तो यहाँ पे बेटा कोई भी इंटरेस्ट नहीं लिया जाएगा, कोई भी इंटरेस्ट पे नहीं करेगा पार्टनर किसको, partnership firm को। नेक्स्ट केस क्या लिखा हुआ है, rate of interest to be agreed at the rate ten percent per annum. अब बेटा यहाँ पे रेट ऑफ एग्रीमेंट क्या था, है टेन परसेंट था। तो पार्टनर्स को अपने लोन के ऊपर कितना रेट ऑफ इंटरेस्ट पे करना था सर, टेन परसेंट पे करना था। अब ध्यान से देखो सर, ये टेन परसेंट लिखा है पर एनम, पर एनम का मतलब पूरे साल का, कितना, बारह महीने का। बारह महीने का आप पूरे साल कितना इंटरेस्ट लोगे, दस परसेंट का। लेकिन बच्चों पार्टनर ने लोन कब लिया है सर, पार्टनर ने लोन लिया है एक जनवरी दो हज़ार तेईस। बेटा साल कब खत्म होएगा सर, इकतीस मार्च दो हज़ार तेईस। तो पार्टनर से आप कितने महीने का इंटरेस्ट लोगे सर जी, हम तो तीन महीने का इंटरेस्ट लेंगे, है ना। समझे मेरी बात, नहीं समझे? क्योंकि लोन किस दिन दिया है अपने पार्टनर को, एक जनवरी को। तो बच्चों यहाँ पे जनरल वो कैलकुलेशन कैसे करोगे, देखो फाइव लाख का लोन था sir, one two three four five, sir हमने कर दिया टेन परसेंट, तो ये कितना आ जाएगा बच्चों, पचास हज़ार। कितना आ गया बच्चों, पचास हज़ार। लेकिन शैतानो सुनो, ये पचास हज़ार जो है ये पूरे साल का इंटरेस्ट है, है ना। हमें तो सिर्फ कितने महीने का चाहिए, तीन महीने का। अगर मैं इसको डिवाइडेड बाय ट्वेल्व कर दूंगा तो बेटा ये जो इंटरेस्ट आ जाएगा कितने महीने का आ जाएगा, एक महीने का आ जाएगा। मल्टीप्लाई बाय थ्री कर देता हूँ तो कितने मंथ्स का आ गया, तीन महीने का आ गया। बेटा इसको आप सॉल्व कर लोगे तो आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट आ जाएगा बारह हज़ार पाँच सौ। कितना आ जाएगा बच्चों, बारह हज़ार पाँच सौ। अब बेटा जनरल एंट्रीज क्या पास करोगे, देखो क्या इसमें बोल रखा है कि पार्टनर ने अपने इंटरेस्ट ऑन Loan के पैसे पे करे हैं? नहीं बोल रखा सर। बोल रखा है क्या कि पार्टनर्स ने पैसा पे करा है अपने इंटरेस्ट ऑन Loan का? नहीं बोल रखा। तो इसकी कैपिटल को हम क्या कर देंगे, कम। सर किसकी कैपिटल को, प्रेम की कैपिटल को कम करेंगे ना, बिकॉज प्रेम ने Loan लिया था। तो यहाँ पे क्या लिखा हमने, Prem's capital account debit to interest on Loan to partner. कितना बच्चों, बारह हज़ार पाँच सौ, बारह हज़ार पाँच सौ। बेटा इसकी कैपिटल को हमने कम कर दिया क्योंकि इसने पैसे नहीं दिए थे। इंटरेस्ट ऑन Loan कंपनी के लिए रेवेन्यू था, बढ़ता है तो क्या करते हैं, क्रेडिट करते हैं। और सर ये जो इनकम है इसको हम किस में दिखा देंगे, Profit and Loss account के अंदर। तो interest on Loan account debit to Profit and Loss account. बेटा Profit and Loss account क्या हो जाएगा अपना, क्रेडिट हो जाएगा, बिकॉज क्रेडिट साइड पे आप लोग इनकम दिखाते हो। और ध्यान से जब भी आप एग्जाम के अंदर क्वेश्चन करते हो तो नीचे नरेशंस लिखनी मत भूलना, है ना। नरेशंस लिखनी आप लोग भूल जाते हो, ऐसा बिल्कुल भी मत करना, नरेशन साथ साथ लिखते रहना। चलो आगे चलते हैं बेटा, नेक्स्ट क्वेश्चन। अब ये वाला सुपर डुपर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से इस क्वेश्चन को ध्यान से देख लेना और एक बार अपने रजिस्टर्स में भी कर लेना। क्या लिखा हुआ है, Rakesh, Gaurav and Kabir are partners in a firm. Kabir बोले तो Kabir Singh, Kabir has been given loan by the firm. तो कबीर को Loan दिया गया था, किसने Loan दिया था, कंपनी ने। किस दिन, फर्स्ट अक्टूबर 2022, कितने का, छह लाख का। इंटरेस्ट कितना एग्री हुआ कि कितना पे करेगा कबीर, टेन परसेंट पर एनम पे करेगा। अब देखो एग्रीमेंट हुआ था तो कबीर को पे करना पड़ेगा partnership firm को, अगर कोई एग्रीमेंट नहीं होता तो कबीर नहीं पे करता। Interest was paid by cheque. Okay sir, अब यहाँ से लाइन के ऊपर फोकस करना। इंटरेस्ट पे करा गया था चेक से, कब तक का, फरवरी 2023 का। अब देखो इसने लिख रखा है ना, इंटरेस्ट वाज पेड, बेटा इंटरेस्ट की पेमेंट हुई थी, कैसे हुई थी सर, चेक से हुई थी, मतलब बैंक अकाउंट में पैसे आए थे। कब तक के सर, फरवरी तक थे। तो अक्टूबर से लेके फरवरी तक कितने पैसे हो गए दोस्तों, अक्टूबर 2022 से लेके फरवरी 2023 तक कितने पैसे हो गए, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, सर फाइव मंथ्स हो गए ना बच्चों। कितना मंथ्स हो गया, फाइव मंथ्स। तो फाइव मंथ्स का इंटरेस्ट किसने पे करा, कबीर ने पे करा। किस दिन पे करा है, दस मार्च 2023 को पे करा है। Balance is yet to be paid. तो बेटा जो मार्च मंथ का जो बैलेंस था वो अभी भी इसको पे करना था, क्योंकि फरवरी तक का ये पे कर चुका है। फरवरी के बाद आता है बच्चों मार्च, मार्च का अभी भी इसको पे करना है। तो सर पहले फाइव मंथ्स का इंटरेस्ट निकाले कितना होता है, तो सर देखो सिक्स लाख था बच्चों, टेन परसेंट था, टेन परसेंट तो पूरे साल के हिसाब से कितना हो गया, सिक्सटी थाउजेंड। इसको डिवाइडेड बाय ट्वेल्व करा तो एक महीने का आ गया, एक महीने का कितना हो गया बच्चों, पाँच हज़ार। हमें पहले कितने महीने का इसने पे करा है, फाइव मंथ्स का, तो ये कितना आ गया बच्चों, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। कितना आ गया बच्चों, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। ठीक है, तो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड तो पैसे आ गए किसके पास, partnership firm के पास पैसे आ गए। तो partnership firm क्या बोलेगी, और बेटा किस दिन आए थे, टेंथ ऑफ मार्च को आए थे। तो यहाँ पे डेट कौन सी डली, टेंथ ऑफ मार्च। कंपनी ने क्या बोला वाह वाह, हमारे बैंक अकाउंट में पैसे आ गए, bank account debit to interest on loan कितना, twenty five thousand, twenty five thousand. अब बेटा जो मार्च के पैसे जो आने थे, तो मार्च के कितने पैसे हुए बेटा, हर महीने के पाँच हज़ार रुपये थे, तो मार्च के कितने पैसे कबीर सिंह ने पे नहीं करे सर, फाइव थाउजेंड पे नहीं करा। तो अगर इसने सीधा सीधा पे नहीं करा तो कहाँ से काट लेंगे सर, उंगली को टेढ़ा करना पड़ेगा partnership firm को, और इसकी कैपिटल्स में से हम लोग अटैक कर देंगे सर। तो इसकी कैपिटल पे आओ दोस्तों, टूट पड़ते और अटैक करते हैं। तो कबीर इसकी कैपिटल को partnership firm ने कम कर दिया, अपनी इनकम बुक कर ली, कितनी बुक कर ली सर, फाइव थाउजेंड की बुक कर ली। और बेटा फिर क्या कर दिया, interest on loan to P N L account. तो बेटा इसको इनकम बुक कर लिया, टोटल कितनी इनकम थी partnership firm की सर, थर्टी थाउजेंड की इनकम को बुक कर लिया। बात इतनी सी है। और बच्चों नीचे आप लोग क्या लिखोगे, नरेशंस को लिखोगे। टोटल इनकम जो थर्टी थाउजेंड थी वो Profit and Loss account के अंदर चली गई, ठीक है। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा ये वाला क्वेश्चन भी। तो इसी के साथ आपका जो एक कॉन्सेप्ट था कि जब लोन पे करता ही है partnership firm Partner को, तो सर उस केस में क्या-क्या जर्नल एंट्रीज पास करते हैं, उसके मैंने आप लोगों को बच्चे बहुत अच्छे क्वेश्चंस भी करवा दिए, ठीक है। चलो अब नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, और बहुत ध्यान से आपको इन वीडियोस को देखना है अगर आपको बहुत अच्छा स्कोर करना है। मैं पूरे जी जान लगा के आप लोगों को ये वाला चैप्टर करवा दूंगा, टेन मार्क्स के ये वाला टॉपिक है। दोस्तों के साथ को आपको वीडियोस को शेयर करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है। चलो bye bye, thank you for watching the video बच्चों।